बहुत बहुत स्वागत है आप सभी का अपने YouTube channel paper hacker में। मैं सूरज राज। आज के इस वीडियो में देखने वाले हैं जो भी छात्र Bsc 3rd year में है बेटा, Bsc 3rd year में है और आप देख रहे हैं Bsc 3rd year में जूलॉजी का फर्स्ट पेपर है जो 2022 में आने वाले क्वेश्चन की बात करने वाले हैं। आप यूपी के किसी भी यूनिवर्सिटी से हैं, ऑल यूनिवर्सिटी के लिए बात करने वाला हूँ, चाहे आप सिद्धार्थनगर यूनिवर्सिटी से हैं, ठीक है, या फिर आप MJPRU Rohilkhand से, आगरा यूनिवर्सिटी से हैं, MJPRU से हैं, या फिर आप कह सकते हैं बनारस यूनिवर्सिटी से हैं, लखनऊ यूनिवर्सिटी से हैं, इलाहाबाद यूनिवर्सिटी से हैं, ठीक है। तो आपसे बोल रहा हूँ, आपको कोई खेल मतलब फेल करने वाला पैदा नहीं है। जो क्वेश्चन मैं आपको बता रहा हूँ वो क्वेश्चन पढ़ के चले जाता हूँ। अब किसी किसी यूनिवर्सिटी में यही पहला पेपर जो है वो MCQ बन रहा है, मतलब कि बहुविकल्पीय क्वेश्चन बन रहे हैं। तो आप बहुविकल्पीय क्वेश्चन बने तो आप घबराए काहे रहे हो, बताओ मुझे। अब मैंने उनके लिए भी PDF बनाकर आपको लिंक दे रखा है, लिंक दे रखा है डिस्क्रिप्शन बॉक्स में, आप नोट्स को डाउनलोड कर सकते हो। अब सर कहते, अब बहुत बच्चे कहते हैं कि सर फ्री दो नोट्स, तो मैं आपको फ्री दे रहा हूं यार, फ्री फ्री सब कुछ फ्री, हर नोट्स को आप फ्री डाउनलोड करो, मेरा क्या जा रहा है बताओ। आप फ्री में पढ़ो यार। मैं बोलता हूं कि आप मेरे नोट्स को केवल आप पढ़ते हो, मतलब पढ़ते हो, समझ रहे ना। यदि आप नोट्स को मेरे पढ़ते हो तो मैं आपको बिल्कुल फ्री दे, प्ले स्टोर पर जाकर एप्लीकेशन को डाउनलोड कर लीजिए। 250 से 300 एप्लीकेशन मेरे खुद नोट्स की बनी हुई प्ले स्टोर पर पब्लिश है, आप जाकर डाउनलोड कर लीजिए। समझ रहे हो कितनी मेहनत लगती है, आप खुद जानते हो कि भाई एक एप्लीकेशन बनाने में कितनी मेहनत जाती है। वही देखिए, आप हमारे नोट्स को, जो हमारा नोट्स है खुद का, आप उसको अपना बनाना चाहते हो कि सर आपका उस पर कोई हक ना हो, समझ रहे हैं ना, वो मेरा होना चाहिए, खुद का होना चाहिए, और मैं जब चाहूं उसको किसी और को भी सेंड कर सकता हूं, उसको चाहूं मैं कैफे पे जाकर निकलवा सकता हूं। तो यार आपको बाई करना पड़ेगा, मतलब आपको उसको खरीदना पड़ेगा हमारी वेबसाइट से, ठीक है। आपको सिंपल वेबसाइट का लिंक paperhacker.in है, वेबसाइट पर जाइए, वहां से जाकर आप जिस क्लास में है उस क्लास के लिंक पर टच करिए और फुल एंजॉयमेंट, मतलब कि फुल मजा लीजिए अपनी लाइफ का, समझ रहे हैं। तो आप देखिए बात करने वाले हैं 2022 में आप टॉपर कैसे बनेंगे। टॉपर बनने के लिए थोड़ा संघर्ष जरूर करना पड़ेगा। संघर्ष करने के लिए सबसे पहले आपको थोड़ा याद करना पड़ेगा, समझ रहे हैं। जो क्वेश्चन आपको बता रहा हूं वही पढ़ के जाइए, बाकी कुछ और नहीं देखना है। और हाँ, अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो कर लीजिए, और एक नया चैनल है khiladi Bhaiya XYZ, उस चैनल को सब्सक्राइब कर लो यार, थोड़ा सा प्यार उसको भी दो। अब यहाँ देखिए थर्ड पेपर में कौन सा क्वेश्चन पहला देखना। पहला क्वेश्चन आप टिक लगाएंगे सभी लोग, नोट्स बुक गेस पेपर पर जो भी है। यहां दे रखा है फिलपाव रोग क्या होता है और ये किस परजीवी के द्वारा होता है। जो परजीवी के द्वारा जो फिलपाव रोग होता है उस परजीवी की लाइफ साइकिल बता दो भाई, जीवन के बारे में बता दो कि वो कैसे जीता है, ये भी तो बताना पड़ेगा तुम लोगों को, ठीक है।
समझ रहे हैं ना, ये भी तो देखना पड़ेगा। अब देखो क्या है, उसके बाद में दूसरा क्वेश्चन हो जाता है चूहे के प्रकार। मतलब चूहे दो प्रकार के ऐसे नहीं है, मतलब ऐसे भी तो कह सकते हो, एक जंगली चूहा होता है जो गेहूं धान काटता है, हमारे जंगल में पाया जाता है, एक घर में पाया जाता है, एक पालतू चूहा होता है सफेद व्हाइट कलर के जो चूहे देखे होंगे तो रेड देखोगे तो वो चीज होता है। तो आपको किस तरीके, आप पढ़िए एक बार क्वेश्चन को ध्यान से, बहुत अच्छा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। और चूहे के बारे में बहुत ज्यादा पूछा गया था क्वेश्चन, और मुर्गी के अंडे के बारे में पूछा गया था ये क्वेश्चन। और ये सिद्धा वो क्या क्या है उसका नाम है, अयोध्या यूनिवर्सिटी में पूछा गया था, कल के पेपर में मैंने डाला है, ठीक है। यहाँ देखिए ये वाला क्वेश्चन को याद करके जाएंगे, मोस्ट इंपोर्टेंट क्वेश्चन जिसके कहते हैं जीरोडिया। देखो जीरोडिया की संरचना और उसके जीवन चक्र और उसका रोग, जो रोग पैदा हो जाता है उसके बारे में बताइए। यहाँ कह रहा है ट्रिप्नोसोमा की संरचना, देखो ट्रिप्नोसोमा की संरचना और उसकी लाइफ साइकिल, ट्रिप्नोसोमा की स्ट्रक्चर और उसका लाइफ साइकिल, वो कैसे जीता है, अपना लाइफ में कैसे पैदा हुआ और कैसे मृत्यु हुई, वो लाइफ साइकिल कहलाता है, ठीक है। कैसा उसका अंडा हुआ था, क्या दिया, वो सब आपको ध्यान से याद करना है। यहां देखिए इसको सकते हैं लेप्टो जो कोरिशा है, लेप्टोकोरिशा के बारे में और वैसी इसको पढ़ लेना यदि हो तो, यदि हो इसके बारे में, और इसके लाइफ साइकिल को देख लेना है। इसको एक दूसरी भाषा में बोलते हैं धान का पीटक, कह सकते हैं धान का पीटक कीट बोल सकते हैं। तो धान का पीटक कीट के बारे में, और जब धान का पीटक कीट होता है, देखो यहाँ देख रहा है, देखो पीड़क कीट बोलते हैं, पीड़क कीट है, पीड़क कीटों के रासायनिक नियंत्रण, मतलब उस कीटों को हम नियंत्रण कैसे करेंगे। सबसे ज्यादा आपको कीटनाशक याद करना है, मतलब कि धान के खेत में कोई रोग लग जाता है तो उस कीटनाशक मतलब कीटों को खत्म करने के लिए कौन सी दवाई का इस्तेमाल किया जाता है, उन दवाइयों के बारे में दो चार आपको याद करना पड़ेगा। वहीं देखो रेड डाटा बुक जानते हो, रेड डाटा बुक वो कहलाती है जिसमें जो कह सकते हैं, जो कह सकते हैं ना ग्रस्त, संकटग्रस्त कह सकते हैं, संकटग्रस्त जो पौधे होते हैं उनको यहाँ लिखा जाता है रेड डाटा बुक में। भैया जो जो एलिमेंट्स है, जो जो मेंबर कह सकते हैं, जो एनिमल है या फिर प्लांट है जो खतरे में है, मतलब उसकी प्रजाति खतरे में है, मतलब धड़ाधड़ खत्म तो हो रहा है, पैदा नहीं हो रहा वो चीज, तो वहां आपको रेड डाटा बुक के अंतर्गत लिखा जाता है। तो आप रेड डाटा बुक को याद करेंगे, उसमें क्या है, क्या खासियत है, वो चीज मैं आपको यहाँ थोड़ा एक्सप्लेन करके बता रहा हूँ। डीमक के बारे में याद करिए, बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है। डीमक की कौन सी दवाई का यूज करके उसको नियंत्रण किया जा सकता है, मतलब क्या चीज हम उसको डीमक में डाला जाए, उसको मतलब कि छिड़काव किया जाए कि डीमक खत्म हो जाए, कौन से कीटनाशक का यूज किया जाए, तो आप वहां आपको याद करना पड़ेगा नियंत्रण के तरीके। यहां बोल रहा क्या है, देखो परजीविता तथा रोग पर टिप्पणी की। देखो परजीविता क्या होती है, बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है परजीविता, ठीक है, इसको याद करिए क्या। और देखो नीचे जाइए, यहां देखिए, यहां से एक क्वेश्चन बनेगा, या तो आपसे मत्स्य पालन पूछेगा या फिर आप मुर्गी पालन, जिसे कुक्कुट पालन बोलते हैं। देखो कह रहा है ना मुर्गी का पालन कैसे होता है। देखो मुर्गी का पालन मैंने भी देखा है और मैंने खुद मेरे यहाँ होता है, ठीक है, मेरे घर पे एक बार शायद हुआ था, मतलब किसी ने किया था, मैंने मेरे ही फील्ड में, मेरे ही खेत में किया था। तो बहुत देखो उसमें क्या होता है मैं आपको बता रहा हूँ, क्योंकि मैं बाहर रहा था, मैंने कुछ देखो मैं कहता ना दुनिया में जब आए हो ना तो जिंदगी में सब काम करना चाहिए।
तभी इंसान को पता चलता है सही और गलत का फर्क। याद रखना मेरी बात को, आप अच्छे हो या गलत हो, जब तक कि आप सही काम नहीं कर, आप जो काम करोगे नहीं उसके बारे में क्या पता होगा कि भाई क्या होता है, इसके क्या होने वाला है, क्या प्रॉफिट है, क्या लाभ है। मैं आपको बता रहा हूँ। अब देखो मुर्गी पालन जब होता है तो इसमें क्या होते हैं, देखो 30 से 40 दिन में, 30 से 40 दिन में जो मुर्गा आप देखते हो ना, 1-1 किलो का, 2.5-2.5 किलो का जो बच्चा देखते हो वो तैयार हो जाता है। केवल 30 से 40 दिन में मुर्गा मतलब पूरा तैयार हो जाता है। आप समझते होंगे कम से कम ये लगभग 50 से 60 दिन, 70 दिन होगा, ठीक है। ऐसा समझते हो 2-3 महीने का जब बच्चा हो जाता है तो वो बड़ा होता है, ऐसा कुछ नहीं है। मतलब उसको इतनी मेडिसिन दी जाती है। उस मुर्गे, जो मुर्गी आप देखते हो जो मार्केट में कट कट के जो खाई जाती है, बेची जाती है, चिकन की बात कर रहा हूँ, तो वो 30 से 40 दिन के अंदर तैयार हो जाता है। वो भी कितने का, 2.5 से 3 किलो का हो जाता है। आप खुद समझिए कि उसको 2.5 से 3 किलो का होना है। एक छोटा सा चूजा होता है, उसे 250 3 किलो में, 250 से 300, 250 ग्राम से 300, मतलब 300 ग्राम या फिर 3 से 4 ग्राम, यही होता है, मतलब 4 ग्राम नहीं बोल रहा हूँ, मतलब 250 ऐसे कह सकता है, 2.5, ठीक है, इतने केजी से लेकर 3 केजी तक, 3 केजी, 3 किलो तक उसको वेट बढ़ाने के लिए कितना कुछ दिया हुआ। तो याद रखिए 30 दिन के अंदर, 30 से 40 दिन के अंदर इसको इतना प्रोटीन दिया जाता है ना, इतनी हैवी दवाई दी जाती है कि उसको इतनी भूख लगे ना, कहते हैं ना इतनी भूख लगे बहुत हद से ज़्यादा, कि बच्चा जब इतनी भूख लगती है ना उस बच्चे को, छोटा सा बच्चा होता है, इतनी भूख लगती है, उसे विटामिन, मिनरल, विटामिन बी की तो, विटामिन बी के तो इतने वो उसको कहते हैं ना, हर पानी जानते हो, पानी के अंदर तक उसको वही मेडिसिन दवाई मिला के खवाई जाती है। जुकाम की, खांसी की, उसको खांसी ना हो, जुकाम ना हो, बहुत सारी मेडिसिन, मतलब कि जब तक वो बाहर रहता है ना, उसमें जब तक कि वो मरता नहीं, जन्म से लेकर मृत्यु तक उसको दवाई दी जाती है। अब आप समझ सकते हो वो पूरा जो तैयार होता है ना मुर्गी वाला, वो पूरा दवाई से बनता है, मतलब दवाई से ही तैयार होता है। उसके मांस को बढ़ाने के लिए दवाई का यूज किया जाता है, समझ रहे हैं ना। तो ये चीज़ है उसमें वेट बढ़ाने के लिए। तो इसी प्रकार देखो मत्स्य पालन में ऐसा कुछ नहीं होता बेटा। मत्स्य पालन में आपको कोई प्रोटीन खाओ, दवाई दो उसको वाला, ऐसा कुछ नहीं होता। मत्स्य पालन में आप तालाब में छोड़ोगे, उसको टाइमिंग लगता है बढ़ते हुए, जितना भोजन उसको मिलेगा, चोकर वगैरह आप डालोगे तालाब में, उसके हिसाब से ये बढ़ती है वेट उसका। ये तो भाई उसको तो जबरन बढ़ाया जाता है ना, जबरन कहते हैं वो चीज़ है, तो बहुत कुछ इसको दिया जाता है। तो आप थोड़ा सा समझ सकते हैं। तभी लोग बीमार क्यों होते हैं, चिकन खा लिया बीमार हो, क्योंकि उसको मेडिसिन से ही तैयार किया गया यार, समझ रहे हैं यार। एक चीज़ है इंजेक्शन से या फिर मेडिसिन से तैयार की गई हो तो वो क्या समझ सकते हो, ठीक। तो दवाई का मतलब यही है, उसको अंधाधुंध फुलाना, मतलब फूल ही ना रहा है तो भी उसको फुला देना <laughs> समझ रहे हैं ना, तो वो चीज़ें हैं। <clears throat> और इसमें कोई प्रॉफिट नहीं होता, खासकर मैं आपको खुद बता रहा हूँ अपनी मैं अपने अंदाज से बता रहा हूँ, कोई खास प्रॉफिट नहीं होता इसमें, बहुत ज़्यादा हानि भी होती है, क्योंकि मेरे यहाँ जो हुआ था उसमें तो भाई लॉस हुआ था, सिंपल तरीके से बता दूँ, उसमें लॉस पाया गया काफ़ी ज़्यादा, 1 से 1.5 लाख 50,000 का तो लॉस पाया गया था उसमें। और लॉस ये हुआ कि जो वो होता है ना, ये चीज़ तैयार किया जाता है तो वो बहुत सस्ते में बिकता है, मतलब 100 से 150 रुपये, 100 रुपये किलो, 50-70 रुपये किलो ऐसे बिकता है, मतलब किलो के हिसाब से पूरा मुर्गा, मतलब ऐसे करके तोल के दोगे तो ऐसा बिकता है। लेकिन मार्केट में आप देखोगे वही 150, 200, 250 रुपये को मिलता है, मतलब उसको जब काट के लोग बेचते हैं, आप लगा सकते हो कि उसको कितना प्रॉफिट होता होगा। यहाँ प्रॉफिट की बात नहीं कर रहा हूँ, लेकिन मैं आपको समझा रहा हूँ, यदि कभी ऐसा आता है तो आप इसको एक्सप्लेन कर सकते हो थोड़ा थोड़ा, आपको पता होना चाहिए क्या होता है, ये कितने दिन में तैयार हो जाता है, आपको पता। जब आपको इसको पढ़ोगे ना इसके बारे में, मुर्गी पालन के बारे में, तो आप खुद समझोगे कि इतने से इतने दिन में तैयार हो जाता है। तो ये चीज़ है। अब यहाँ देखो दूसरा क्वेश्चन, रेशम उद्योग का वर्णन, बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, इसको मोस्ट पे लगा देना। रेशम उद्योग, अलवणीय जलीय मछलियों का वर्गीकरण। देखो जो मछली होती है उनका क्लासिफिकेशन, मधुमेह जानते हो जिसे शहद बोलते हैं, तो शहद का आपको वर्णन करना है, शहद बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, ठीक है। परजीविता मैंने ऊपर बता रखा है तो यहाँ नहीं पढ़ना है। लाख कीट के पोषक पौधे कौन से होते हैं, तो लाख जो कीट होता है उसके पोषक तत्व कौन से होते हैं, मतलब पौधे कौन से पौधे से वो अपना पोषक प्राप्त करता है, कह सकते हैं, ठीक है, पोषण प्राप्त करता है। यहाँ देखो, यहाँ है फ्यूमिगेट क्या होता है, इसको पढ़ लेना, फ्यूमिगेट के बारे में। क्षति आंशिक जातियों का वर्णन, इसको छोड़ दीजिएगा, एंडोग्रेड स्पीसीज, इसको पढ़ लेना। आंशिक जाति, ये बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, इसको आप याद कर लेना। मछलियों के आर्थिक महत्व के बारे में, आर्थिक महत्व जानते हो, मछली में सबसे ज़्यादा क्या पाया जाता है, विटामिन क्या हो जाता है, विटामिन ए सबसे ज़्यादा होता है मछली के अंदर होता है। तो जो आंखों के लिए जो प्रॉब्लम होती है तो उनके लिए मछली लोग खाते हैं, तो ये चीज़ है। यहाँ देखो जो है फरो, इसको छोड़ दिया, फरो कंट्रोलर को छोड़िए, इसको हटाओ, नीचे जाओ, हार्मोनल कंट्रोल जो होता है उसको छोड़िए, इसको देखिए, कीट आकर्षक एवं कीट प्रतिकर्षक, इसको देखिए, दोनों को आकर्षक जो होता है और प्रतिकर्षक, इन दोनों को देख रहे हैं। यहाँ देखिए, यहाँ कह रहा है कीमोस्टरलाइजेशन क्या होता है, कीमोस्टरलाइजेशन को पढ़ेंगे। यहाँ है कीटनाशक के प्रकार, देखो कीटनाशक जो होते हैं ये गुण पूछ लेता है और प्रकार पूछ लेता है। कीटनाशक जानते हैं जो कीटों को नाश करता है, मतलब छोटे छोटे कीट होते हैं उनको खत्म करने के लिए जो मेडिसिन का यूज किया जाता है वो कीटनाशक कहलाती है। यहाँ देखिए, यहाँ बोला गया है मछली में होने वाले रोग, मछली में कौन कौन से रोग हो जाते हैं वो आप पढ़ेंगे, ठीक है, याद करके जाएंगे, क्योंकि पेपर में बेटा संघर्ष कर लो थोड़ा सा, यदि टॉप करना है, मैं बोल रहा हूँ टॉप करना है तो संघर्ष कर लो। शहद के आर्थिक महत्व ऊपर बता रखे हैं, विदेशी मछली हो सके तो पढ़ लेना, गैस पेपर में हो तो। लेकिन यहाँ नेशनल पार्क और यहाँ देखिए राष्ट्रीय अभ्यारण्य दोनों को आप देखेंगे, नेशनल पार्क और राष्ट्रीय अभ्यारण्य दोनों मोस्ट इंपोर्टेंट है। भारत में मोती का उद्योग और मोती का निर्माण कैसे किया जाता है, भारत में मोती का निर्माण कैसे होता है, ये देख लेना, बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। चलो उसके बाद में आपको क्या पढ़ेंगे, देखो ये वाला देखिए, बायोस्फीयर रिजर्व भारत में कितने हैं आप ये पढ़ेंगे, ठीक है। और ये वाला जो प्रोजेक्ट आप देख रहे हैं राइनोसरस प्रोजेक्ट, मोस्ट इंपोर्टेंट है बेटा ये मोस्ट। ये देखिए प्रोजेक्ट टाइगर, ये मोस्ट इंपोर्टेंट है। ये है क्रोकोडाइल जनन प्रोजेक्ट, इसको आप पढ़ लेना ब्रीडिंग के बारे में, मोस्ट इंपोर्टेंट है, इसको आप पढ़ेंगे, बहुत ज़्यादा इंपोर्टेंट है। आप इसको पढ़ने के बाद में ये देखिए लास्ट में ये क्वेश्चन है जिसे कहते हैं वन में जीवों का संरक्षण। अब वन में जीव संरक्षण कौन सा करेंगे, जैसे वन में जो जीव पाए जाते हैं, जैसे कि शेर हो गया, तेंदुआ हो गया, बहुत सारे हो गए। अब ये जो शेर वगैरह है वो बहुत क्या हो रहा है, विलुप्त हो रहा है, वो अपने बच्चों को पैदा नहीं कर पा रहे हैं, जिससे ज़्यादा मर जाते हैं। मतलब बहुत सारी ऐसी प्रजातियाँ हैं, टाइगर की हो गई, तो ये चीज़ होती है। तो वन जीवों का संरक्षण, ये कह रहा है जो वन में जो जीव पाए जाते हैं उसका आप संरक्षण कैसे करेंगे, मतलब उनको मरने से कैसे बचाएंगे, बताओ बताओ। अजगर जो सांप देख रहे हैं, बहुत कम सांप है, पहले बहुत हुआ करते, अब नहीं है, क्यों, उसको बताओ क्यों नहीं है, समझ रहे हैं ना। तो ये चीज़ आपको यहाँ मेंशन करना पड़ेगा, क्योंकि यहाँ हमसे पूछा जीवों का, वन के अंदर जो जीव पाए जाते हैं उनका संरक्षण कैसे करोगे। यहाँ देखिए, यह कह रहा है वाइल्ड लाइफ की सुरक्षा, इसको देख लीजिएगा। यहाँ कह रहा है गन्ने के वर्णगुल संरचना, इसको देखो रोग कीटों के बारे में, और रोहू मछली, ये मछली कुछ होती है, मछली के प्रकार मैंने ऊपर बता रखे हैं। तो आपके गैस पेपर में जो भी मछलियाँ वगैरह दे रखी हो 3-4, उसको पढ़ लेना है, बस इतना ही पढ़ना है, मैं ज़्यादा कुछ नहीं कह रहा भाई, इतना ही पढ़ के चले जाओ, आपको फेल करने वाला कोई नहीं है यार। वही आता है जो हम बताते हैं और पेपर में ही आएगा, कुछ और मत पढ़ो। और आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो कर लीजिए, और ज़्यादा से ज़्यादा दोस्तों को शेयर कर दीजिए। I hope MCQ क्वेश्चनों के PDF को डाउनलोड कर लेना, लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में, कोई दिक्कत नहीं है। Thank you.